हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे 2019 के महत्वपूर्ण नियुक्तियां और निर्वाचन के बारे में। वह नियुक्तियां हुई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय। तो 2019 के जनवरी से दिसंबर तक जो महत्वपूर्ण नियुक्तियां निर्वाचन हुआ है उनके बारे में हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले देखें अकील अब्दुल हमीद कुरैशी। त्रिपुरा के राज्यपाल रमेश बैस ने 16 नवंबर 2019 को जस्टिस अकील अब्दुल हमीद कुरैशी को त्रिपुरा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलाई। रवि रंजन, झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने 27 नवंबर 2019 को जस्टिस रविशंकर को झारखंड उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलाई। शिवांगी, बिहार के मुजफ्फरपुर की रहने वाली शिवांगी 2 दिसंबर 2019 को भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट बन गई। गिरीश चंद्र मुर्मू, गिरीश चंद्र मुर्मू को 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। राधा कृष्ण माथुर, राधा कृष्ण माथुर को 31 अक्टूबर 2019 को केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के पहले उपराज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। ज्योति शर्मा, लेफ्टिनेंट कर्नल ज्योति शर्मा को 14 नवंबर 2019 को एक विदेशी मिशन पर तैनात होने वाली भारतीय सेना की पहली महिला जज एडवोकेट जनरल अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया। प्रकाश जावड़ेकर, केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण तथा पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने 13 नवंबर 2019 को भारी उद्योग एवं सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय का अतिरिक्त पदभार ग्रहण कर लिया। अरविंद सिंह, वरिष्ठ आईएएस अधिकारी अरविंद सिंह को 24 अक्टूबर 2019 को अनुज अग्रवाल के स्थान पर भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। उद्धव ठाकरे, शिवसेना के प्रमुख उद्धव ठाकरे को 28 नवंबर 2019 को महाराष्ट्र का 19वां मुख्यमंत्री बनाया गया। पी एस श्रीधरन पिल्लई, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा 25 अक्टूबर 2019 को पी एस श्रीधरन पिल्लई को मिजोरम के 15वें राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। शरद अरविंद बोबडे, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 29 अक्टूबर 2019 को जस्टिस शरद अरविंद बोबडे को भारत का सैंतालीसवां मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया। पंकज कुमार, केंद्र सरकार ने 22 अक्टूबर 2019 को आईएएस अधिकारी पंकज कुमार को भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया। सौरव गांगुली, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व भूतपूर्व कप्तान सौरव गांगुली ने 23 अक्टूबर 2019 को मुंबई में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के उनतालीसवें अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला।
सुखबीर सिंह संधू, वरिष्ठ आईएएस अधिकारी डॉक्टर सुखबीर सिंह संधू ने 28 अक्टूबर 2019 को भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के चेयरमैन के रूप में कार्यभार ग्रहण किया। ब्रजराज शर्मा, केंद्र सरकार द्वारा 24 अक्टूबर 2019 को ब्रजराज शर्मा को कर्मचारी चयन आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। मल्लिकार्जुन राव, मंत्र मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने 2 अक्टूबर 2019 को मल्लिकार्जुन राव को पंजाब नेशनल बैंक का नया प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त करने की मंजूरी प्रदान की। प्रमोद कुमार तिवारी, तो प्रमोद कुमार तिवारी को अक्टूबर 2019 में भारतीय मानक ब्यूरो के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। Rajnish Kumar, Indian bank association प्रबंध समिति ने 18 अक्टूबर 2019 को भारतीय स्टेट बैंक के चेयरमैन रजनीश कुमार को वर्ष 2019-20 के लिए इंडियन बैंक एसोसिएशन का अध्यक्ष चयनित किया। अनूप कुमार सिंह, केंद्र सरकार द्वारा 19 अक्टूबर 2019 को गुजरात कैडर के वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी अनूप कुमार सिंह को राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। भगत सिंह कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी को 5 सितंबर 2019 को महाराष्ट्र के 22वें राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। बंडारू दत्तात्रेय, तो बंडारू दत्तात्रेय को 11 सितंबर 2019 को हिमाचल प्रदेश के 20वें राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। राकेश कुमार सिंह भदौरिया, केंद्र सरकार ने 19 सितंबर 2019 को भारतीय वायुसेना के उप प्रमुख एयर मार्शल राकेश कुमार भदौरिया को भारतीय वायुसेना का 26वां प्रमुख नियुक्त किया। पी के मिश्रा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 सितंबर 2019 को प्रधानमंत्री कार्यालय में शीर्ष अधिकारी के रूप में कार्यरत तथा सबसे भरोसेमंद नौकरशाही सहयोगी डॉक्टर पी के मिश्रा को अपना प्रधान सचिव नियुक्त किया। मृत्युंजय महापात्र, प्रख्यात वैज्ञानिक मृत्युंजय महापात्र को भारत मौसम विज्ञान विभाग का महानिदेशक नियुक्त किया गया। बी के जौहरी, आईपीएस अधिकारी विवेक कुमार जौहरी ने 31 अगस्त 2019 को सीमा सुरक्षा बल के 25वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। आरिफ मोहम्मद खान, पूर्व केंद्रीय मंत्री और अनुभवी राजनीतिज्ञ आरिफ मोहम्मद खान ने 1 सितंबर 2019 को केरल के 22वें राज्यपाल के रूप में शपथ ली। तमिलिसाई सुंदरराजन, डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन को ई एस एल नरसिम्हन के सफल होने के बाद 1 सितंबर 2019 को तेलंगाना के दूसरे राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। विश्वभूषण हरिचंदन, वयोवृद्ध भाजपा नेता विश्वभूषण हरिचंदन को 15 जुलाई 2019 को आंध्र प्रदेश के 23वें राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। फागू चौहान, फागू चौहान को 29 जुलाई 2019 को बिहार के 29वें राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। बी एस येदियुरप्पा, तो कांग्रेसी जनता दल सेक्युलर गठबंधन सरकार के गिरने के तीन दिन बाद 26 जुलाई 2019 को बी एस येदियुरप्पा ने कर्नाटक के इकतीसवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। जगदीप धनखड़, केसरीनाथ त्रिपाठी के उत्तराधिकारी के रूप में 30 जुलाई 2019 को जगदीश धनखड़ धनखड़ को पश्चिम बंगाल का 28वां राज्यपाल नियुक्त किया गया। करमबीर सिंह, एडमिरल करमबीर सिंह ने 31 मई 2019 को भारतीय नौसेना के 24वें प्रमुख के रूप में पदभार संभाला। ओम बिरला, भारतीय जनता पार्टी के नेता ओम बिरला को 19 जून 2019 को सर्वसम्मति से सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। के नटराजन, कृष्णा स्वामी नटराजन ने 30 जून 2019 को भारतीय तटरक्षक बल के तेईसवें महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला। अरविंद कुमार, अरविंद कुमार को 26 जून 2019 को इंटेलिजेंस ब्यूरो के नए निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। सामंत कुमार गोयल, केंद्र सरकार ने 26 जून 2019 को सामंत गोयल को भारत की बाहरी जासूसी agency research and analysis wing, जिसको रॉ बोलते हैं, का नया निदेशक नियुक्त किया। प्रमोद सावंत, भाजपा विधायक प्रमोद पांडुरंग सावंत ने 18 मार्च 2019 को गोवा के तेरहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। नवीन पटनायक, ओडिशा के राज्यपाल गणेशी लाल ने 29 मई 2019 को भुवनेश्वर स्थित एग्जीबिशन ग्राउंड में बीजू जनता दल के अध्यक्ष नवीन पटनायक को उड़ीसा के मुख्यमंत्री के रूप में पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। जगमोहन रेड्डी, वाईएसआर कांग्रेसी पार्टी के प्रमुख जगमोहन रेड्डी ने 30 मई 2019 को इंदिरा गांधी म्यूनिसिपल स्टेडियम में आयोजित एक समारोह में आंध्र प्रदेश के सत्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। पीसी घोष, सेवानिवृत्त सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश पिनाकी चंद्र घोष को 23 मार्च 2019 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत के पहले लोकपाल, भ्रष्टाचार विरोधी लोकपाल के रूप में शपथ दिलाई। अश्वनी लोहानी, सेवानिवृत्त टेक्नोक्रेट अश्वनी लोहानी को दूसरी बार 15 फरवरी 2019 को एक वर्ष के लिए अनुबंध के आधार पर एयर इंडिया के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। जीसी अनुपमा, डॉक्टर जीसी अनुपमा को एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। यह 18 फरवरी 2019 को भारत में पेशेवर खगोलविदों के एक संघ की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला बनी। आर एन रवि, रविंद्र नारायण रवि को 20 जुलाई 2019 को नागालैंड के 20वें राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया। M R Kumar, M R Kumar को 14 मार्च 2019 को भारतीय जीवन बीमा निगम के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। विनोद कुमार यादव, दक्षिण मध्य रेलवे के महाप्रबंधक विनोद कुमार यादव को 1 जनवरी 2019 को भारतीय रेलवे बोर्ड के बयालीसवें अध्यक्ष और भारत सरकार के पदेन प्रमुख सचिव के रूप में नियुक्त किया गया।
सुधीर भार्गव, सुधीर भार्गव को 1 जनवरी 2019 को केंद्रीय सूचना आयोग में नौवें मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया। कुमार राजेश चंद्र, कुमार राजेश चंद्र को 8 जनवरी 2019 को सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। ऋषि कुमार शुक्ला, मध्य प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ तिरासी बैच के आईपीएस अधिकारी ऋषि कुमार शुक्ला को 2 वर्ष के लिए 2 फरवरी 2019 को केंद्रीय जांच ब्यूरो के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। अब देखते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां निर्वाचन। तो गोटाबाया राजपक्षे, गोटाबाया राजपक्षे ने 18 नवंबर 2019 को श्रीलंका के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, UAE supreme council द्वारा 6 नवंबर 2019 को शेख खलीफा बिन जायद अल नाहयान को यूएई के राष्ट्रपति के रूप में पुनर्निर्वाचित किया गया। अल्बर्टो फर्नांडीज, अर्जेंटीना के वामपंथी उम्मीदवार अल्बर्टो फर्नांडीज ने 27 अक्टूबर 2019 को पहले दौर में राष्ट्रपति पद का चुनाव जीता था। उन्होंने 10 दिसंबर 2019 को राष्ट्रपति पद संभाला और पूर्व राष्ट्रपति क्रिस्टीना किर्चनर इनकी उपाध्यक्ष हैं। प्रविंद जगन्नाथ, तो प्रविंद जगन्नाथ ने 12 नवंबर 2019 को मॉरिशस के प्रधानमंत्री के रूप में 5 वर्षीय कार्यकाल के लिए शपथ ग्रहण की। क्रिस्टीन लगार्डे, तो यूरोपीय संघ के नेताओं ने 18 अक्टूबर 2019 को क्रिस्टीन लगार्डे के यूरोपीय सेंट्रल बैंक के नए प्रमुख के रूप में नियुक्ति की पुष्टि की। जोको विडोडो, तो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो को 27 अक्टूबर 2019 को इंडोनेशिया के सातवें राष्ट्रपति के रूप में अपने दूसरे और अंतिम 5 वर्ष के कार्यकाल के लिए शपथ दिलाई गई। सोफी विल्मेस, बेल्जियम की राजा ने 27 अक्टूबर 2019 को सोफी विल्मेस को बेल्जियम की नई प्रधानमंत्री नियुक्त किया। राफेल ग्रासी, अर्जेंटीना के राफेल मारियानो ग्रासी को 29 अक्टूबर 2019 को संयुक्त राष्ट्र परमाणु निगरानी संस्था इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का महानिदेशक नियुक्त किया गया। वोलोदिमीर जेलेंस्की, यूक्रेनी टीवी स्टार वोलोदिमीर जेलेंस्की को 15 मई 2019 को यूक्रेन के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ दिलाई गई। सिरिल रामाफोसा, दक्षिण अफ्रीकी राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा ने 25 मई 2019 को राष्ट्रपति पद की शपथ ली। उर्सुला वान डर लेयन, जर्मनी की उर्सुला वान डर लेयन को 16 जुलाई 2019 को यूरोपीय आयोग की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में चुना गया। प्रीति पटेल, नवनियुक्त ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने 25 जुलाई 2019 को संसद सदस्य प्रीति पटेल को यूनाइटेड किंगडम की गृह सचिव नियुक्त किया। प्रीति पटेल भारतीय मूल की हैं।
जुजान जुजाना कैपुतोवा जुजाना कैपुतोवा ने 30 मार्च 2019 को स्लोवाकिया का राष्ट्रपति चुनाव जीता और स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी। डॉट डी वोल्टर्स अमेरिका वायुसेना के जनरल डॉट डी वोल्टर्स को उत्तर अटलांटिक संधि संगठन सैन्य गठबंधन का शीर्ष सैन्य अधिकारी नियुक्त किया गया। क्रिस्टिलिना क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा बुल्गारियाई अर्थशास्त्री क्रिस्टीना जॉर्जिएवा को 25 सितंबर 2019 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की नई प्रबंध निदेशक के रूप में चुना गया। तिजानी मोहम्मद बंदे नाइजीरिया के एक प्रोफेसर तिजानी मोहम्मद बंदे को 11 मई 2019 को संयुक्त राष्ट्र महासभा का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया। David Malpass David Malpass UAE USA के हैं जो को 9 अप्रैल 2019 को सर्वसम्मति से विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। इन्होंने जिम योम किंग का स्थान लिया। सू सू त्सेंग चांग ताइवान की राष्ट्रपति त्साई इंग वेन ने स्थानीय चुनावों के रूलिंग डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी के नुकसान के बाद कैबिनेट फेरबदल के दौरान सू त्सेंग चांग को ताइवान का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया। कासिम जोमार्त तोकायेव कासिम जोमार्त तोकायेव को 20 मार्च 2019 को कजाकिस्तान का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया। तो दोस्तों ये थी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचन नियुक्ति 2019 की। तो आशा करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.